Hello students, in today's class we are going to learn 6th standard geography lesson number 8, that is natural resources. So previous lecture में हमने देखा था, ये सारी चीज़ें हमने देख ली थी, ये भी देख लिया था। ओके, और इसमें जो ये पार्ट है ये भी हमने देख लिया था और यहाँ से हमें करना था, ठीक है। अच्छा, पहले हमें ये भी पढ़ना था, तो मैं आपको बोली थी कि मैं आपको ये समझा दूँगी क्या है। तो देखिए, हमने देखा था कि पास्ट टाइम में जो भी सिविलाइजेशन फ्लरिश हुई, जो भी बस्तियाँ बसी, तो वो कहाँ बसी? नदियों के किनारे पे। तो जैसे यहाँ पे देखो, इजिप्ट कहाँ पे बसा? ये नील नदी के किनारे पे। यहाँ पे नील नदी है, नील नदी यहाँ पे आप देख रहे हो, तो यहाँ पे इजिप्ट बसा था, ठीक है। और यहाँ पे देखिए यूफ्रेट्स जो नद, यूफ्रेट्स है यहाँ पे, और ये टिग्रिस नदी है, तो इसके बीच में ये यूफ्रेट्स है, यहाँ पे टिग्रिस है। तो यहाँ पे ये कौन सा देश था, यहाँ पे कौन सा रीजन था? मेसोपोटामिया। यहाँ पे मेसोपोटामियन यहाँ पे बसे हुए थे। और अगर हम बात करें एशिया कॉन्टिनेंट की, जो कि भारत का पार्ट था, तो इंडस नदी, ये देखिए, ये हिमालय से यहाँ से इंडस नदी निकलती है, जो कि भी यहाँ पे आप देखोगे तो ये कहाँ का पार्ट हो गया है, ये पार्ट हो गया है पाकिस्तान का। तो यहाँ पे इंडस नदी के पास में कौन सा सिविलाइजेशन था? तो हड़प्पन सिविलाइजेशन था। और यहाँ पे देखिए ह्युआंग हे जो है, ह्युआंग हे, यहाँ पे ये नदी है ह्युआंग हे, और यहाँ पे कौन सा यहाँ पे था? चाइना। चाइना का ये जो ह्युआंग हे नदी है, यहाँ पे चाइना देश था यहाँ पे। तो मतलब यहाँ पे जस्ट मैंने आपको जो बताया था कि जो प्रीवियस लेक्चर हमने देखा था कि अलग अलग वाटर का इतना इम्पोर्टेंट है कि लोग वाटर के पास में ही बसते थे, ठीक है। सो वहाँ पे लोग जहाँ पे वाटर था वहीं पे लोग बसे। और यहाँ पे पुराने टाइम में जो इजिप्ट था, जो मेसोपोटामिया था, हड़प्पा सिविलाइजेशन था और जो चाइना था, ये नदियों के किनारे पे ही बसे थे, ठीक है। सो हमने कल यहाँ तक देख लिया था, हमें आज देखना है यहाँ से एनिमल्स, मेनी एनिमल्स। सो हमें आज ये पार्ट हमने पूरा नहीं किया था, तो हम यहाँ से देखेंगे आज, ठीक है। और नीचे का जो पार्ट है वो देखेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। तो हमने देखा कि जैसे अलग अलग तरीके का जैसा क्लाइमेट होता है, टेम्परेचर होता है, उसी के अकॉर्डिंग वहाँ पे प्लांट्स भी होते हैं और उसी के अकॉर्डिंग वहाँ पे एनिमल्स भी होते हैं, ठीक है। तो वैसे एनिमल्स रहते हैं जो वहाँ पे सर्वाइव कर सके। जैसे कि मैंने बताया आपको कि 90 डिग्री पे क्या होता है, पूरा बर्फ़बारी होती है, मतलब पूरे साल बर्फ़ से ढका रहता है। तो वहाँ पे अब अगर हम हाथी की बात करें तो क्या वो रह पाएगा? अगर हम बात करें जैसे कि और कोई भी आप ले लो, जैसे कि वहाँ पे आप बात कर लो काओ, या फिर जो हम देखते हैं यहाँ पे हमारे साइड में इंडिया में जो रहते हैं एनिमल्स, वो वहाँ पे सर्वाइव कर पाएंगे क्या? वो तो मर जाएंगे वहाँ पे। वहाँ पे कौन रह सकता है? जैसे कि हम देखते हैं जो पेंगुइन होता है वो वहाँ पे रह सकता है, जो पोलर बेयर होते हैं वो वहाँ पे रह सकते हैं, क्योंकि वो लोग बर्फ़ में ही रहते हैं, बर्फ़ से ही वो फ़िश वगैरह निकाल के खाते हैं, ठीक है। और आपने देखा होगा पेंगुइन में, पेंगुइन को अभी हमने देखा कि यहाँ पे आया हुआ है, महाराष्ट्र मुंबई में आया हुआ है ना, यहाँ पे पेंगुइन को, पेंगुइन को रखा गया है, कहाँ पे, रानी बाग में आई थिंक। तो वहाँ पे, अ, हम देखते हैं वहाँ पे कैसे है, पूरा का पूरा एसी है और पूरा का पूरा आप जाओगे वहाँ पे तो इतना कूलिंग रहती है, फिर भी वो लोग वहाँ पे कई बार आया जो कि वहाँ पे मर गए, क्योंकि उनके हिसाब से यहाँ का टेम्परेचर क्या है, हमें पता है मुंबई का जो टेम्परेचर है बहुत गर्म है, तो उनके हिसाब से यहाँ का टेम्परेचर नहीं हो पा रहा है, ठीक है, क्योंकि वो तो बर्फ़ में रहने वाले हैं। और पेंगुइन, अ, यहाँ पे हम देखते हैं जो है छोटा सा ही है, छोटा सा ही पेंगुइन है, ठीक है, लेकिन कैसा है वो पूरा उसको इतना पानी में अकेले रखा गया है, एक ही पेंगुइन है तो उसको रखा गया है उसमें, और पूरा का पूरा एसी है, पूरा का पूरा जो पानी है जिसमें उसको रखा गया पूरा एकदम बर्फ़ के जैसा है, पीछे बर्फ़ बर्फ़ रखा गया, एकदम ठंडा पानी में रखा गया उसको, फिर भी वो बेचारे नहीं सर्वाइव कर पाते क्योंकि उनको बिल्कुल भी गर्मी नहीं चाहिए, वो बर्फ़ में रहने वाले प्राणी हैं। अब ये, ये तो नहीं रह पाएगा वहाँ पे तो मर जाएगा, ठीक है। इसकी बात करें अगर हम लायन की बात करें, ये तो जाएगा वहाँ पे मर जाएगा ठंडी से ही, तो वहाँ पे वही लोग रह सकते हैं जो वहाँ के लिए अनुकूल रहें, ठीक है, उनके लिए वहाँ पे रहना सही है। वो यहाँ पे आएंगे तो मर जाएंगे और ये यहाँ के लोग वहाँ पे जाएंगे तो मर जाएंगे, नहीं सर्वाइव कर पाएंगे इतनी ठंडी। Animals who prey on the plant eating animals also live in the forest. जो लोग प्रे, जो घास फूस, जो इस तरीके की झाड़ियाँ होती है, क्योंकि हमें पता है ये क्या खाता है, ये, ये क्या खाता है, तो ये खाता है इस तरीके की घास फूस, इस तरीके के खाता है, ठीक है। जो जिराफ हुआ, जेब्रा हुआ, ये सब क्या खाते हैं, जो हिरन हुआ, ये सब क्या खाते हैं, ये सब घास खाते हैं। प्रे मतलब प्रे में कौन रहता है, और लायन छुप के रहते हैं, टाइगर छुप के रहते हैं, लेपर्ड, क्योंकि वो इन लोगों का हंट करते हैं, इसके लिए वो छिप के रहते हैं, ठीक है। प्लांट ईटिंग एनिमल है ये, तो ये लोग फॉरेस्ट में रहते हैं। दस many food chain develop in the forest के लिए हम देखते हैं फूड चेन होता है, ये जो ग्रास खाया इसने, इसको और कोई एनिमल खाया, जैसे लेपर्ड, जैसे इसे हिरन ने खाया, ठीक है, हिरन को कौन खाएगा, तो उसे खाएगा टाइगर, ये लोग खाएंगे, ठीक है। इस तरीके से ये फूड चेन बनता है, हमने देखा है इसको भी। फॉरेस्ट और glass grassland are the habitat for many animals. Forest और ग्रासलैंड तो हमें पता ही है जो जंगल होता है ये बहुत सारे एनिमल्स का घर होता है, हैबिटेट होता है, उनके रहने का जगह होता है। It is basically due to plants that we have got animals as a natural resource. तो यहाँ पे बेसिकली क्या है, जो प्लांट्स क्या हैं यहाँ पे, वही प्लांट्स भी क्या है, Natural Resources हैं, और वो अपना जो Natural Resources क्या है, प्लांट्स हैं, तो वो एनिमल वहीं पे अपना रह लेते हैं, तो उनका क्या Natural Resources होता है, उनका घर भी बन गया, और दोनों क्या है natural resource. Plants also grow in water. Plants हमें पता है समुद्र के अंदर भी उगते हैं, ठीक है, वो अलग होते हैं। It is very likely that in future, so it is very likely that in future we shall have to depend on aquatic plants for fulfilling the needs for the growing human population. इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ रही है, इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ रही है कि हो सकता है इन फ्यूचर हम एक्वेटिक प्लांट्स के ऊपर भी डिपेंड हो सकते हैं, ठीक है। अभी जो प्लांट्स यहाँ पे कम होते जा रहा है, लोग रहने के लिए पूरा बस्ती ही बस्ती बनती जा रही है, कॉलोनीज ही बनती जा रही है, सिटी विलेजेस में डेवलप होता जा रहा है, मतलब विलेजेस सिटी में डेवलप होता जा रहा है, बड़े-बड़े कंट्रीज़ बनते जा रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है, ऊपर तो सारे के सारे फॉरेस्ट कट हो गए, तो क्या किस पे डिपेंड करेगा यहाँ पे जो इंसान है वो फिर आ जाएगा एक्वेटिक प्लांट्स के ऊपर टूटेगा फिर, ठीक है, वहाँ का ख़त्म कर लेगा, फिर इसके ऊपर भी डिपेंड करेगा। तो ये मरीन वेजिटेशन है, जंगल के प्लांट्स हैं, क्योंकि हमें पता है लैंड कहाँ पे होता है, समुद्र के अंदर भी होता है, तो वहाँ पे भी ग्रो करते हैं plants. Figure 8.13 shows an ass carrying a load. हमने देखा कि एक जो एस था, डोंकी था, वो क्या लोड वो ढोए हुआ था, मतलब उस पर था। Man makes use of animals for a variety of reasons. अलग अलग रीज़न की वजह से यहाँ पे वो एनिमल को यूज़ करते हैं, अलग अलग टाइप्स के एनिमल्स को, जैसे कि horse, oxen, camel, asses etcetera, ठीक है, इनको हम यूज़ करते हैं, आपको पता ही है। Are the animals employed for ploughing, ploughing, riding, transporting good etcetera. So इनको क्या क्यों यूज़ करते हैं हम, तो खेती करने के लिए, से ऑक्स को यूज़ क्यों करते हैं, प्लाउइंग खेत जोतने के लिए, हॉर्स को राइडिंग करने के लिए, ट्रांसपोर्ट करने के लिए भी हम यूज़ करते हैं। किसे तो हम देखते हैं किसे जो एस होते हैं उनको, कैमल होते हैं उनको, ठीक है। Goats, cows, buffaloes are used as milk animal, तो ये हम यूज़ करते हैं मिल्क के लिए। Meat, eggs, bone powder, hide etcetera are other products we get from animals. आपको पता ही है ये सारी चीज़ें भी हमें एनिमल से मिलती हैं। Figure 8.7 shows that rock is being loaded into a truck from the mining area. Mining area से बहुत सारे रॉक लोड किए जा रहे हैं ट्रक पे। We have seen earlier that rock is a mixture of minerals. तो रॉक्स क्या होता है, धीरे धीरे मिक्स मिक्सचर, उस मतलब कई सारे मिनरल्स का मिक्सचर होता है रॉक्स, ठीक है, उसमें कई सारे मिक्सचर होते हैं, हमने देखा नेक्स्ट अपने अर्लियर चैप्टर में। Minerals are inorganic substances that form in naturally occurring chemical processes. तो जो मिनरल्स होते हैं, इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस होते हैं, उसमें कुछ नेचुरली उनमें होते हैं, कुछ केमिकल प्रोसेस होते हैं जिसकी वजह से वो क्या बन जाते हैं, मिनरल्स बन जाते हैं। We get different metals and chemicals from the minerals. तो हमें अलग अलग टाइप्स के मेटल्स मिलते हैं, केमिकल्स मिलते हैं इन मिनरल्स से जो रॉक में होते हैं, चट्टानों में होते हैं। Some chemicals are used in preparing different medicine. कुछ तो केमिकल्स ऐसे होते हैं जो दवाइयाँ बनाने के लिए यूज़ की जाती है। Minerals are generally classified as metallic and non metallic minerals. कुछ ऐसे होते हैं जो, कुछ ऐसे मिनरल्स हैं जो जनरली टू मिनरल्स को टू टाइप्स में यहाँ पे डिवाइड किया गया है, पहला मेटेलिक, दूसरा नॉन मेटेलिक मिनरल्स में, ठीक है। मेटेलिक क्या होता है, हमें जैसे सोना चांदी ये सारे मेटेलिक मिनरल्स हैं, कॉपर वगैरह। Metallic minerals are used for obtaining different metallic जो मिनरल्स होते हैं यूज़ किए जाते हैं अलग अलग टाइप्स के मेटल्स पाने के लिए, लाइक आयरन, बॉक्साइट एटसेट्रा। तो ये मेटल्स हुए। And non metallic minerals are used in obtaining various chemicals. कुछ केमिकल्स पाने के लिए नॉन मेटेलिक से हमें कुछ केमिकल्स मिलते हैं, जैसे कि जिप्सम मिलता है, रॉक सॉल्ट मिलता है, जो रॉक सॉल्ट होता है ना, जो रॉक सॉल्ट हम देखते हैं जो पहाड़ी एरिया पे मिलता है, ठीक है, वहाँ से मिलता है। और एक जैसे वहाँ पे पहाड़ों पे और क्या मिलता है, जैसे शिलाजीत जो कि दवाइयों में काम आता है, रॉक सॉल्ट जो कि हम खाते हैं, ठीक है, जो सेंधा नमक होता है वो, कैल्साइट भी एक तरीके का यहाँ पे केमिकल है जो मिलता है। In all the figures except for fishing, all the activities of obtaining natural resource are being carried out on land. सिर्फ फिशिंग के अलावा वो सिर्फ वाटर में होता है, बाकी सारी की सारी जो हमने पिक्चर्स देखे अभी से अभी तक जितने भी हमने देखा वो सब के सब जो एक्टिविटीज़ हैं कहाँ पे की जा रही हैं, Natural Resources से ली जा रही हैं, और वो Natural Resources कहाँ पे पाए जा रहे हैं, लैंड पे, ज़मीन पे। This means that land is also a natural resource. तो लैंड भी क्या है, Natural Resources है और इसे हम बना नहीं सकते। Living things that are born and grow, live and die on land itself. तो जो लिविंग थिंग्स होते हैं ज़मीन पे पैदा होते हैं, ज़मीन पे रहते हैं और क्या एक दिन ज़मीन पे ही खुद मर जाते हैं। Land is invaluable resource. Land क्या है, बहुत ही कह सकते हैं, मैंने आपको बताया इनवैल्यूएबल का मतलब होता है एक्सट्रीमली यूजफुल, वाइटल इंपॉर्टेंस है हमारे लाइफ में इनका। That is why it is sold और बॉट। इसके लिए लैंड क्या हो जा, होती है, खरीदी और बेची जाती है। और अभी तो लैंड की कीमत तो कितनी बढ़ती जा रही है, हर जगह की कीमत आप देखो तो जगह ज़मीन कितनी ज़्यादा मतलब महँगी होती जा रही है। Obtaining land at strategic location, using it for construction as well as trade are some other uses of this resources. देखिए कंस्ट्रक्शन के लिहाज से भी, जैसे कि यहाँ पे बिल्डिंग बनाओ यहाँ पे खूब बिकेगा, ठीक है, यहाँ पे दुकान लो यहाँ पे बहुत चलेगा। और जैसे कि पता चल गया किसी को कि यहाँ पे क्या है, यहाँ की मिट्टी बहुत अच्छी है तो उसे ख़रीद लेंगे अपनी फार्मिंग के लिए। यहाँ पे जैसे कि क्रूड ऑयल निकल गया, पता चला तो यहाँ पे क्या हुआ, उस ज़मीन की भाव कितना बढ़ गया। यहाँ पे पता चला कि यहाँ पे सोना निकल रहा है तो उस ज़मीन की भाव कितना, उस ज़मीन का भाव कितना बढ़ गया लैंड का। इस तरीके से स्ट्रेटजिक लोकेशन, स्ट्रेटजिक लोकेशन का मतलब कि जैसा जहाँ का लोकेशन रहेगा, अगर मार्केट के पास में है कोई लैंड तो वहाँ की कीमत तो आसमान छुएगा, ठीक है, तो वहाँ की कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है क्योंकि सबको पता है ये एक दिन इसका भाव बहुत बढ़ने वाला है, ठीक है। ट्रेड के अकॉर्डिंग और जमी और मार्केट में है तो मार्केट के पास में है तो आपको पता है ट्रेड के लिहाज से अगर देखें पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रेड के, तो ये कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा लैंड, ठीक है। इसके लिए लैंड की जो कीमत है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। Depending on the characteristics like physiography, soil, climate, minerals and availability of water in uh, different regions of the world, land is used for various purposes. Purposes. So यहाँ पे कई चीज़ों को ध्यान में रखती है, जैसे मिट्टी वहाँ की कैसी है, क्लाइमेट कैसा है उस जगह का, मिनरल्स कैसा, कौन से मिनरल्स वहाँ पे मिल रहे हैं, ठीक है, वहाँ पे वाटर किस तरीके का है कि नहीं है। अलग अलग रीजन में क्या होता है, पूरे दुनिया की बात करें तो यहाँ पे लैंड अलग अलग पर्पस के लिए यूज़ किए जाते हैं। कहीं पे मिनरल्स मिल रहा है, कहीं पे वहाँ का क्लाइमेट बहुत अच्छा मिल है तो वहाँ पे उसका बहुत भाव बढ़ जाता है। सॉइल वहाँ की बहुत अच्छी है तो फार्मिंग के लिए बहुत अच्छी है। वहाँ पे तेल निकल रहे हैं तो वहाँ का भाव और बढ़ गया। तो अलग अलग उद्देश्य से लैंड का यूज़ किया जाता है। The proportion of land on earth is twenty nine. देखिए मैंने आपको क्वेश्चन पूछा था कि लैंड का प्रोपोर्शन क्या है, ठीक है, तो 29 है। अब तो आपके लिए और इजी हो गया होगा कि वाटर का कितना है यहाँ पे प्रोपोर्शन अर्थ पे, तो वो आपको बताना है कमेंट सेक्शन में। Depending on the characteristics of land and climate, various living things are found on the land in different proportions. So depending on characteristics of land and climate, so जैसा जहाँ का जैसा क्लाइमेट है, जैसा जहाँ का वातावरण है, वहाँ पे वैसे लिविंग थिंग्स होते हैं, पाए जाते हैं, ठीक है, अलग अलग प्रोपोर्शन में। जैसे कि अगर आप देखो साउथ अफ्रीका, अफ्रीका की बात अगर करें तो वहाँ पे अभी भी बहुत जंगल है, तो वहाँ पे वाइल्ड एनिमल्स भी बहुत हैं। धीरे धीरे जहाँ का जंगल ख़त्म हो रहा है वहाँ का धीरे धीरे वहाँ के एनिमल्स भी ख़त्म हो रहे हैं, ठीक है। तो क्लाइमेट वहाँ का बहुत गर्म है, इसके लिए वहाँ पे बारिश बहुत होती है। अफ्रीका की बात करें जो इक्वेटोरियल पार्ट है, तो यहाँ पे बहुत बारिश होती है, गर्मी बहुत ज़्यादा है, हीट बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पे बारिश बहुत ज़्यादा होती है। और बारिश ज़्यादा होती है तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा, जैसे अमेज़ॉन नदी के पास में जो अमेज़ॉन जंगल है, तो वहाँ पे क्या रोज़ बारिश होती है, रोज़ बारिश होती है, रोज़ वहाँ पे, इसके लिए वहाँ पे बहुत जंगल है। अभी अमेज़ॉन जंगल में आग भी लगी थी तो आपने सुना होगा, बुझ ही नहीं रहे थे कितने वाइल्ड एनिमल्स मर गए बेचारे। तो वहाँ पे क्या होता है कि जितनी ज़्यादा जंगल, जितनी ज़्यादा गर्मी, उतनी ज़्यादा जंगल, उतनी ज़्यादा बारिश, उतनी ज़्यादा बारिश, उतनी ज़्यादा जंगल, क्लाइमेट पे डिपेंड कर रहा है ना, तो जितने ज़्यादा जंगल उतने ज़्यादा एनिमल्स, ठीक है, ये डिपेंड करता है क्लाइमेट पे। तो ये अच्छा एग्जाम्पल है, आप समझ सकते हो इससे। The distribution of these living organism including humans is not uniform. तो मतलब यहाँ तक कि जिस तरीके से आ, मैंने आपको बताया कि जहाँ पे जैसा रहेगा क्लाइमेट वहाँ पे बारिश वैसी होगी, वैसा जंगल होगा। तो ज़रूरी नहीं है हर जगह पे हो और हर जगह पे उतने ही ह्यूमंस हो, हर जगह पे उतने ही एनिमल्स हो, उतने ही लिविंग ऑर्गेनिज्म हो, ठीक है, हर जगह पे सेम नहीं होते। इज़ नॉट यूनिफॉर्म का मतलब सेम नहीं होते, कहीं पे ज़्यादा कहीं पे कम होंगे। जहाँ पे अच्छा उन्हें रहने के लिए उनके उन्हें अनुकूल जगह रहेगी, उनके लिए अच्छा रहेगा, वहीं पे वो रहेंगे। अब जैसे अगर हम बात करें सिटीज़ की, तो सिटीज़ में कितनी ज़्यादा ट्रैफिक, ट्रैफिक नहीं तो कितनी ज़्यादा, अगर आप देखो वाटर नहीं मिलता है यहाँ पे, नदियाँ नहीं हैं ज़्यादा, ठीक है, लोग उसे भर भर के, नदियों को भर भर के वहाँ पे ज़मीन तैयार कर लिया, उस पर बिल्डिंग खड़ी कर ली। लेकिन जो गांव है वहाँ पे अभी भी बहुत सारे तालाब हैं, बहुत सारे ट्रीज़ हैं, तो जो बर्ड्स हैं वो माइग्रेट कर लेते हैं, ठीक है, अपने आप को सिटीज़ से माइग्रेट कर लेते हैं। कहाँ पे जो बर्ड्स हैं और बहुत सारे एनिमल्स भी ऐसी जगहों पे जाएंगे जहाँ पे उन्हें वो चीज़ें मिले। तो सिटीज़ में आपको बर्ड्स बहुत कम देखने को, जैसे स्पैरोज़ हो गई, पैरट हो गए, आपको यहाँ पे बहुत कम देखने को मिलेगा। लेकिन जहाँ गाँव एरिया है वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा ये देखने को मिलेंगे। जैसे कि अगर आप बांद्रा साइड में जाएँ या फिर जो मुंबई इलाका जहाँ पे कि बहुत ही कम ट्रीज़ हों, बहुत ही कम पानी वगैरह का सुविधा हो, वहाँ पे आपको बर्ड्स वगैरह कम देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर वही आप बोईसर साइड में चले जाओ या जहाँ पे पुणे साइड में जो महाराष्ट्र हैं, कई सारे महाराष्ट्र साइड में जो कि बहुत जंगल वगैरह हैं, वहाँ पे जाओ तो आपको अलग अलग टाइप्स के बर्ड्स देखने को मिलेंगे, ठीक है, अलग अलग टाइप्स के एनिमल्स भी देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके का होता है सिटी में जहाँ पे लोग हैं, जहाँ पे ट्रीज़ नहीं है, जंगल नहीं है, वहाँ पे कैसे एनिमल्स और बर्ड्स रहेंगे, ठीक है। तो इसके लिए कहीं पे ज़्यादा कहीं पे कम है, एक जैसे कहीं पे नहीं है। Okay, all living things, all living things try to adapt to the various geographical conditions like a rocky terrain, steep slopes, flat plains, mountainous regions, forest covered areas, area basins, etcetera. तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि जो लिविंग थिंग्स होते हैं ना, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, इंक्लूडिंग ह्यूमंस, इंसानों, इंसान भी, इंसान भी यहाँ पे, अ, मतलब कि यहाँ पे सभी जो लिविंग थिंग्स होती हैं वो अडेप्ट करने की कोशिश करती हैं, मतलब जहाँ पे वो रह रही हैं, जैसे कि अभी यहाँ पे गर्मी बहुत है तो अपने आप को उस तरीके से अनुकूल करके रखेंगे ताकि इस जगह पे वो सर्वाइव कर सके, ठीक है। जैसे अगर पोलर रीजन में हम देखें तो पोलर रीजन में जो एनिमल्स होते हैं उनकी जो स्किन होती है वो बहुत मोटी होती है और उनकी स्किन पे बड़े-बड़े बाल होते हैं। जैसे कि पोलर बेयर की बात करें तो उसके जो स्किन होती है बहुत मोटी होती है तो होती है ताकि उसको ठंडी कम लगे। जो याक होते हैं उनके भी बाल कैसे होते हैं, उनकी स्किन बहुत ही मोटी होती है, अपने आप को वैसा उन्होंने ढाल लिया, अडेप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, वह यहाँ पे अडेप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं उस जोग्राफिकल कंडीशन को अपने तरीके से, ठीक है। तो रॉकी टेरेन है अगर वहाँ पे, तो वहाँ पे रॉकी टेरेन में, रॉकी टेरेन का मतलब क्या होता है, क्षेत्र, वहाँ का इलाका अगर रॉकी है, चट्टानी है, मतलब कि माउंटेनियस है, तो वहाँ पे उस तरीके के लोग रहेंगे, अपने आप को उस तरीके से ढालेंगे, ठीक है। जो पहाड़ी लोग रहते हैं वो उस तरीके से रहते हैं, ठीक है। स्टीप स्लोप्स है, इस तरीके से स्टीप स्लोप्स है तो वहाँ के जो एनिमल्स होंगे उस तरीके के होंगे। फ्लैट प्लेन्स होंगे, फ्लैट प्लेन्स तो वहाँ के जो लोग हैं उस तरीके से रहेंगे, एनिमल्स भी वहाँ पे उस तरीके से रहेंगे। जो माउंटेनियस रीजन है जहाँ पे ज़्यादा पहाड़ है, ठीक है, तो वहाँ पे हमें पता है ठंडी भी रहेगी, तो वहाँ पे लोग उस तरीके से लोग रहेंगे, अपना जो जो उनका पहनावा है वो उस तरीके का रहेगा, ठीक है। फॉरेस्ट, जैसे कि भी महाराष्ट्र में हम देखें तो महाराष्ट्र में लोग क्या कॉटन के कपड़े ज़्यादा पहने तो उनके लिए अच्छा है, कॉटन की साड़ी पहनती हैं जो महाराष्ट्रियन लोग, औरतें रहती हैं। जो पर्सन थे पहले के तो क्या पहनते थे, कुर्ता पजामा पहनते थे ताकि उनको गर्मी कम, क्योंकि यहाँ का जो एनवायरनमेंट है वो कैसा है, थोड़ा सा मतलब कह सकते हैं हॉट है, गर्मी ज़्यादा है। ओके, तो man alone attempts to make changes in the prevailing conditions to suit his needs. तो यहाँ पे क्या कर रहा है इंसान, यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग वो क्या कर रहा है, चीज़ों को चेंज करने की, मतलब यहाँ पे आ, मतलब कि यहाँ पे मैन अकेले ही कोशिश, मतलब यहाँ पे चीज़ों को चेंज करने की कोशिश करता है, ठीक है। अलग-अलग कंडीशन में जब वो क्या करता है, अपने आप को चेंज करने की कोशिश करता है।
जो पहले से चीज़ें हैं, जो पहले से कंडीशन है, उसे क्या करता है, अपनी नीड के अकॉर्डिंग जैसा उसके लिए अच्छा है वैसा कर रहा है। जैसे कि अभी उसे रोड की ज़रूरत है तो वो क्या कर रहा है, जो पहले से प्रिवेलिंग मतलब जो एग्जिस्टिंग चीज़ ऑलरेडी हैं, जो ट्रीज़ हैं, जो जंगल है, उसे कटाई कर दे रहा है। तो अपने अकॉर्डिंग वो कर रहा है काम, चेंज कर रहा है यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग चेंज करने की कोशिश कर रहा है, अटेम्प्ट कर रहा है, मतलब ट्राई कर रहा है, वो चीज़ों को अपने हिसाब से चेंज कर रहा है, ठीक है। Every living things makes us makes use of natural resource according to its need. तो जितने भी लिविंग थिंग्स हैं वो भी क्या करते हैं, अपने अकॉर्डिंग वो चीज़ों को यूज़ करते हैं अपनी नीड को फुलफिल करने के लिए। वाटर है, वाटर को यूज़ कर रहे हैं, उन्हें ज़मीन में रहना है तो ज़मीन में होल बना के रह रहे हैं, ट्रीज़ पे रहना है तो ट्रीज़ पे रह रहे हैं। However man started using many of these resources for himself alone with the help of his intellectual power. तो यहाँ पे क्या हुआ, हाउएवर मैन स्टार्टेड, तो यहाँ पे इंसानों ने कई सारे रिसोर्सेज को अकेले यहाँ पे वो पूरा का पूरा अब खुद ही अपने इंटेलेक्चुअल पावर, हमें पता है कि जो ब्रेन पावर यहाँ पे है इंसानों का सबसे तेज़ होता है, बहुत ही बुद्धिमान होते हैं हम। तो यहाँ पे वो क्या कर रहे हैं कि अपने इंटेलेक्चुअल पावर के दम पे वो क्या कर रहे हैं, सारे रिसोर्सेज को खुद ही अकेले ही यहाँ पे अकेले ही अपने ही यूज़ के लिए सिर्फ कर रहे हैं। वो ये नहीं सोच रहे हैं कि ट्रीज़ को काटते जा रहे हैं तो जो बाकी एनिमल्स है वो कहाँ जाएंगे, वाटर को हम सुखाते जा रहे हैं, वाटर को यूज़ करते जा रहे हैं, उसे गंदा करते जा रहे हैं, तो जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं वो कहाँ जाएंगे। ये इंसान नहीं सोच रहा है, वो सिर्फ अपने लिए अपने लिए सारी Natural Resources को यूज़ करता जा रहा है, जबकि वो सिर्फ इंसानों का नहीं है, अर्थ पे जितने भी लिविंग थिंग्स हैं सबके लिए है। Later the increase in population and the greed of humans led to exploitative use of resources. इसकी वजह से क्या हुआ, धीरे धीरे जो पॉपुलेशन बढ़ती गई और उनकी लालच भी बढ़ती गई, पॉपुलेशन बढ़ती गई, पहले इतने में रहते थे, अब इतना जगह ऑक्यूपाई किया, फिर इतना किया, अब धीरे धीरे जो जंगल थे उसको भी काटना शुरू किया, आगे जो वाटर था, जो नदियाँ थी, जो पॉन्ड थे उसको भरना, उसमें मिट्टी डाल के भरना शुरू किए और वहाँ पे भी रहना स्टार्ट किया। धीरे धीरे सारी चीज़ें खुद ही ऑक्यूपाई कर ली। यहाँ पे एक्सप्लोइटेटिव मतलब कि सारे रिसोर्सेज का वही एक्सप्लॉइटेटिव मतलब शोषण करने लगे, वो नुकसान करने लगे सारे Natural Resources का। This began to upset the balance in nature. इससे क्या हुआ, ने, जो नेचर का बैलेंस है वो पूरी तरीके से बिगड़ गया। This means that it is necessary that man also must use the natural resources only according to his needs and in a judicious manner. तो यहाँ पे बोला गया है कि यहाँ पे जो भी, इसका मतलब ये है कि जो भी नेसेसरी ज़रूरत की चीज़ें हैं इंसानों को, उन्हें क्या करना चाहिए, Natural Resources को अपने नीड के अकॉर्डिंग एक जुडिशियस मैनर, जुडिशियस मैनर का मतलब यहाँ पे क्या है, रीजनेबल, उचित मैनर में, ठीक है, उन्हें उतना ही यूज़ करना चाहिए जितनी उनकी नीड हो, ठीक है। तो इस तरीके से ऐसा नहीं कि अपने फैशन के लिए अपने थोड़ी सी भी मन किया ऐसा करना वैसा करना तो फटाफट वो, जितनी हमें ज़रूरत है, हमें रहने की जगह चाहिए, हमें खाने पीने की जगह चाहिए, तो उतना ही हमें यूज़ करना चाहिए जितनी ज़रूरत है। एक जुडिशियस मैनर मतलब कि एक रीजनेबल, एक प्रॉपर मैनर में हमें आ, सारे Natural Resources का यूज़ करना है, इतना नहीं यूज़ कर डालना है कि सारी चीज़ें ही ख़त्म हो जाए। Always remember man has to Depend on nature for many things. इंसान को क्या है, इंसान यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों के लिए नेचर पे डिपेंड कर रहा है। वो नेचुरल चीज़ों को ही यूज़ करके तो चीज़ें बनाता है। कॉटन का यूज़ कर रहा है, जो कपास होता है उसको यूज़ कर रहा है वो कपड़े बनाने के लिए। जो मिट्टी है उसका हमने देखा कितनी अलग अलग चीज़ों के लिए वो यूज़ कर रहा है। ट्रीज़ का कितना यूज़ कर रहा है अलग अलग चीज़ों का, ठीक है, वो चीज़ें बना रहा है अलग अलग, ठीक है। So whatever the extent of his progress, तो यहाँ पे जो भी उसकी प्रोग्रेस के लिए ज़रूरत है वो सारी चीज़ों को यू यूज़ कर रहा है, उस पर डिपेंड कर रहा है Natural Resources पे। Nature is not for man alone, तो सिर्फ इंसानों के लिए थोड़ी है nature. It belongs to other living things too, तो ये दूसरे लिविंग थिंग्स के लिए भी ज़रूरी है, उनको भी ये बिलोंग करती है, उनको उनके लिए भी उतनी ज़रूरत है और उनका भी इस पर राइट है, हक है। Therefore we should always use natural resources judiciously. Judiciously इसका मतलब मैंने आपको रीजनेबल मैनर में, एक प्रॉपर मैनर में यूज़ करना चाहिए रिसोर्सेज का, ठीक है। और ये मुझे कुछ खास नहीं दिख रहा है, तो ये जस्ट एक तुम्हें पूछा गया है कि तुम्हें क्या करना है यहाँ पे, तो आपको बताना है, ठीक है, कुछ खास नहीं उसमें। तो अभी हम देखते हैं क्या है। आइडेंटिफाई द Natural Resources, आपको आइडेंटिफाई करना है कि नेचुरल रिसोर्स क्या है, मैन मेड रिसोर्सेज क्या है। Remember that the natural resources have to be used in judicious manner, ये मैंने आपको बताया। Tell the use of different natural resource, यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट यूजेस बताने हैं Natural Resources के। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर भी कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे एनर्जी रिसोर्सेज। ओके, कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ लेना।